हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। तुलसी को माता का स्वरूप माना जाता है और इसे भगवान विष्णु की प्रिय मानी जाती है। कार्तिक मास में तुलसी पर दीप जलाने का विशेष महत्व है। ऐसी मान्यता है कि कार्तिक मास में तुलसी पर दीप जलाने से व्यक्ति को जीवन में सुख, शांति और समृद्धि प्राप्त होती है। इससे जुड़ी एक कथा प्रचलित है। कहा जाता है कि एक समय भगवान विष्णु ने दानव कुल में उत्पन्न जलंधर नामक राक्षस का वध किया। जलंधर की पत्नी वृंदा एक पतिव्रता स्त्री थी और उसकी तपस्या के कारण जलंधर अमर हो गया था। भगवान विष्णु ने जलंधर को मारने के लिए एक युक्ति निकाली और वृंदा का पतिव्रत धर्म भंग किया, जिससे उसकी शक्ति खत्म हो गई और जलंधर मारा गया। वृंदा ने जब यह सच्चाई जानी तो उसने भगवान विष्णु को श्राप दिया कि वे पत्थर में बदल जाएं। इस श्राप के कारण भगवान विष्णु शालिग्राम पत्थर में बदल गए। बाद में वृंदा ने अपने जीवन का त्याग किया और उसका पुनर्जन्म तुलसी के रूप में हुआ। तुलसी को भगवान विष्णु के शालिग्राम स्वरूप से विवाह के लिए समर्पित किया गया। इसी कारण से कार्तिक मास में तुलसी विवाह की परंपरा भी होती है और दीप जलाने से भगवान विष्णु और तुलसी माता की कृपा प्राप्त होती है। इस प्रकार कार्तिक मास में तुलसी जी पर दिया जलाना भगवान विष्णु और तुलसी माता के प्रति श्रद्धा और आस्था का प्रतीक है, जो घर परिवार में खुशियां और सकारात्मक ऊर्जा लाता है।